भोजन करने संबंधित कुछ जरूरी नियम जरूर पढ़ें। नंबर एक, भोजन पूर्व और उत्तर दिशा की ओर मुख करके ही करना चाहिए। दक्षिण दिशा की ओर किया हुआ भोजन प्रेत को प्राप्त होता है। पश्चिम दिशा की ओर किया हुआ भोजन खाने से रोग की वृद्धि होती है। नंबर दो, शैया पर हाथ पर रखकर टूटे फूटे बर्तनों में भोजन नहीं करना चाहिए। नंबर तीन, मल मूत्र का वेग होने पर कलह के माहौल में अधिक शोर में पीपल वृक्ष के नीचे भोजन नहीं करना चाहिए। नंबर चार, परोसे हुए भोजन की कभी निंदा नहीं करनी चाहिए। नंबर पाँच, बहुत तीखा या बहुत मीठा भोजन न करें। नंबर छः, किसी के द्वारा छोड़ा हुआ भोजन न करें। नंबर सात, आधा खाया हुआ फल मिठाइयाँ आदि पुनः नहीं खाना चाहिए। नंबर आठ, खाना छोड़कर उठ जाने पर दोबारा भोजन नहीं करना चाहिए। नंबर नौ, पशु या कुत्ते का छुआ, रजस्वला स्त्री का परोसा, श्राद्ध का निकला, बासी मुंह से फूंक मारकर ठंडा किया, बाल गिरा हुआ भोजन न करें। नंबर दस, भोजन के समय मौन रहें। नंबर ग्यारह, रात्रि में भरपेट न खाएं। नंबर बारह, भोजन करते वक्त किसी भी प्रकार की समस्या पर चर्चा न करें। नंबर तेरह, भोजन को बहुत चबा चबा कर खाएं। नंबर चौदह, सबसे पहले मीठा फिर नमकीन अंत में कड़वा खाना चाहिए। नंबर पंद्रह, थोड़ा खाने वाले को आरोग्य, आयु, बल, सुख, सुंदर संतान और सौंदर्य प्राप्त होता है। नंबर सोलह, रात्रि को दही, सत्तू, तिल एवं गरिष्ठ भोजन नहीं करना चाहिए। नंबर सत्रह, दूध के साथ नमक, दही, खट्टे पदार्थ, मछली, कटहल का सेवन नहीं करना चाहिए। शहद व घी का समान मात्रा में सेवन नहीं करना चाहिए। नंबर अट्ठारह, दूध खीर के साथ खिचड़ी नहीं खाना चाहिए। दोस्तों, आपको यदि हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।